दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल मैं हूँ इश्वर गेलोत कैसे हैं आप अच्छे हैं वेरी गुड़ अच्छे रेना चाहिए कैसे काम चल रहा है अच्छा चल रहा है चलो ठीक है कोई प्राब्लम तो नहीं है लाइप में अगर प्राब्लम हो तो मेरे ब्लाग पे जाके आप ब्लाग में लिख सकते हैं फेस्बुक पे मुझे बता सकते हैं इस्टाग्राम को ब्लेट फार्म खुला आप बता सकते हैं मैं आपको केसा लग रहा हूं अच्छा लग रहा है और कि झालगा रहा हूं कियम आप मुझा कर रहें के नहीं的 क्य मगरा हूं है ऐसे मजह लेते रहें जिंदगी में में उधार में ऀन्जाइइ कि अगर कोई प्राभ्लम हो तो मुझे कमेंट्स की जिए फेस्बुक पे कीजिए इंस्टाग्राम पे कीजिए ट्वीटर पे ट्वीट करके बताईए या फिर यूटुब पर भी देखके आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं यह दि कोई प्राब्लम हो जैसे कि मुझे लेकर के मेरे वीडियोज को लेकर के किस तरह के वीडियोज में बताऊं कोई प्राब्लम आपको नहीं फिर देखते रहिए और लाइब को इंजोई कीजिए क्योंकि जीवे ने कराई समय घटना है दोस्तों इसके बारे में समझ पाना इंपॉसिबल है लेकिन क्रेटिव होना पॉसिबल है जो पॉसिबल है वो तो करना चाहिए कम से कम इसमें कोई दोराए नहीं है तो ठीक रहिए अच्छे रहिए अपने काम पे ध्यान दीजिए बेकार में समय बरबाद मत कीजिए आपके पास समय है तो रेश्ट कीजिए किसी तकलिप वाली बात करने के बज़ाए तो रेश्ट कीजिए किसी को कोई प्राबलम न हो ऐसा काम कीजिए लोग लाइक करें अच्छा कहें और आपकी जो इमेज है वो लोगों के अंदीलों में बनती रहे इस प्रकार के कारी कीजिए मुझे लगता है कि मेरी वाइस को सुनकर आपको बड़ा ही आनंद आ रहा होगा और मैं यही चाहता हूँ कि मेरी वाइस को सुनकर आप बहुत ही आनंदित में सुस करें अपनी जीवन की सारी प्राबलम को खतम करके दोस्तों मुझे सुनने ही कोशिश करें बहुत ही मज़ा आएगा आपको इसके बावजुद भी यह आपको कोई प्राबलम होती है कि यार मज़ा नहीं आ रहा है ऐसे ही बोरिंग लग रहा है तो मुझे कमेंट्स करें रिप्लाइ करें और मुझे बताएं कि मैं जो कर पा रहा हूँ क्या ओ ठीक है या नहीं आपको मज़ा नहीं आ रहा है तो मैं और अच्छा करने ही कोशिश करूँगा तो मुझे बताएं मेरे कमेंट्स बाक्स में जाके लिखें यूट्यूब कमेंट्स बाक्स में जाके लिखें कि आपको किस तरह की वीडियो और पसंद है और किस तरह के में बना के डालूँ ताकि आपको और भी ज़्यादा आनंदित मेसुस हो सके मुझे लगता है कि आपको बहुत सारी जरूरत है मुझसे मुझे लग रहा है ऐसा कि आपको बहुत सारी जरूरत है मुझसे निश्शित रूप से दोस्तों मैं आपकी ज़रुद पूरी करूँगा बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो में डालने ही कोशिश करूँगा जिसको देख करके आप अपनी जिन्दगी के कुछ पल मेरे साथ बाठ सकेंगे और अच्छे से जीने के लिए सेटिसफाई हो सकेंगे सेटिस्पेक्शन बहुत जरूरी है दोस्तों जिन्दगी को जीने के लिए क्रेयटिविटी भुत जरूरी है यदि आप क्रेयटिव नहीं है ता आप खुछ करनी सकते है बोरिंग से हो जाते हैं, साइलेंट हो जाते हैं, तो creativity बहुत जरूरी है, किसी भी field में हो, आपको creative रहना बहुत जरूरी है, creativity बहुत important है दोस्तों, उसके लिए motivate होना बहुत जरूरी है, और motivational के लिए आपको इस प्रकार की चीजें समझना बहुत जरूरी है, जिसमें motivational ideologies बताई जाती है, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो में voice के माध्यम से बहुत धीनी गती से बताने की कोशिश आपको कर रहा हूँ, प्लीज, अच्चे से watch करें, सुने, समझे, शब्द को समझे, वर्ड्स को समझे, उनके meanings जाने और पता करें कि life ensures किस तरह से सर्वाई की जाए life को, management for the life, जिन्दगी बेशकिम्ती हैं, रस्य हैं, हम सभी जानते हैं, और यदि आप नहीं भी जानते हैं, तो मेरे वीडियो लगातार आप देखते रहिएगा, जीवन की रस्म हैं, बातों से मैं अवगत कराऊंगा, life को कैसे जीना है, मैं जीवन परवंधन, और भी बहुत कुछ, कोई भी टेंशन ना रखे जिन्दगी में, इंजोई करे life को, अपने काम में ध्यान दे, अपने घरवालों को खयाल रखे, विसे तो अपन होते कोने खयाल रखने वाले, लेकिन फिर भी, आर्थिक जरूरत को पूरा करने के लिए वेक्ति को स्ट्रगल करना पड़ता है, और फेरेंट्स जो होते हैं, वो, हम किसी फेरेंट्स के उपर डिपेंड रहते हैं, हम जब छोटे होते हैं तब से लेकर के, तो फिर हमारे उपर कोई दूसरा आ जाता है, और वो डिपेंड हो जाता है दोस्तों, तो हम अपनी जिम्यदारियों को समझें, और जिन्दिगी को अच्छे से जीएं, लाइट में किसी भी प्रकार की कोई प्राब्लम्स न हो, यदि आप जीवन को सही तरीके से और प्राकर्तिक नियुमों के अनुकुल अगर डाल लेते हैं, और जीना शुरू कर देते हैं, तो मेरा ऐसा मानना है, समझना है, देखना है, और चिंतन करना है, दोस्तों की, जीवन को बड़ी आसानी से जिया जा सकता रहा है, बीना किसी प्राब्लम की, तो मेरा इस वीडियो के माध्यम से ये कहना है आपसे, कि लाइप में कोई टेंशन न रखे, लाइप को अच्छे से जीए, मैं बार-बार लाइप शब्द यूज़ कर रहा हूँ, चलो मैं हिंदी वालों के लिए बता देता हूँ, जीवन को कैसे जीए, लाइप इस इंजॉइमेंट लाइफ, ये मैं वीडियो का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, समझाने ही कोशिश कर रहा हूँ, तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, पास में दिख रहा है, लाल बटन पर दबा दें, सब्क्रिशन हो जाएगा, और पास में दिख रहा है, लाल बटन दबाने के बाद, जैसे ही बेल का आइकोन आपको शो होगा, उस पे किलिक कर दें, ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी में इस प्रकार का कोई डालूँगा, तो आपको तुरंट नोटिपिकेशन मिल जाएगा, और फिर से जो है, आपको नई चीज देखना को मिलेगी दोस्तों, तो मैं इसी के साथ अपने इस वीडियो को पूरा कर रहा हूँ, देखते रहे हैं, इश्वरलाल गहलोत, सुनते रहे हैं, मेरी स्पीच कैसी लगती है आपको, इसके बारे में कमेंट्स कीजिए, ये में सिरफ सिम्पल वीडियो बना के दिखा रहा हूँ, और भी टेक्निकल दिखाऊंगा, धन्यवाद, यू लाइक माई चैनल, टैंक्स फो यू, बाई बाई